हेलो किसान भाइयों, आप सभी लोग का हमारे चैनल SN take agriculture में स्वागत है। किसान भाई, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो कि दो वैरायटी के बारे में। ये बहुत ही खास वैरायटी और बहुत ही अधिक इनकी पैदावार देखी गई है पिछले साल के मुकाबले। इस साल भी काफ़ी अच्छा हमारे किसान भाई इसका चयन कर रहे हैं और किसानों की ये पहली पसंद है। तो इन वैरायटी के बारे में बात करेंगे कि आप इनमें से कौन सी अच्छी वैरायटी है जिससे आप अच्छी पैदावार ले सकते हैं। एक वैरायटी है श्रीराम सुपर 303, दूसरी जो वैरायटी है श्रीराम सुपर 111। तो इन दोनों में से कौन सी वैरायटी का आप चयन करके गेहूं की फसल से अच्छा पैदावार ले सकते हो और कम लागत में अधिक मुनाफा किस प्रकार से आप ले सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा अंत तक देखिए किसान भाइयों, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी कि आपको कौन से वैरायटी का चयन करना चाहिए और क्यों करना चाहिए। अगर आप करते हैं किसी भी वैरायटी का चयन तो आपको क्या लाभ होगा और आप अगर इस वैरायटी का चयन करते हैं तो ये कितने दिन में पक के तैयार हो जाती है, कम समय में कैसे पक के तैयार हो जाती है। तो इस वीडियो का आप पूरा अंत जरूर देखिएगा, तभी आप एक सही और एक सटीक जानकारी ले पाएंगे। तो किसान भाई आइएगा हम शुरू करते हैं कि ऐसी कौन सी जो दो वैरायटी है जो हमारी कम समय में पक के तैयार होती है और अधिक पैदावार देने में सक्षम है। जो हमारे किसान भाई हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या हमारे जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको ढेर सारी वीडियो आपको मिलती रहेंगी, काफ़ी ज्ञानवर्धक वीडियो जो कि आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर। तो आप नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो किसान भाई आइएगा हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं श्रीराम सुपर 303 के बारे में। किसान भाई श्रीराम सुपर बहुत ही अच्छी वेराइटी है और काफ़ी हमारे किसान भाई इसका चयन कर रहे हैं और काफ़ी अधिक पैदावार ले रहे हैं। किसान भाई ये हमारी श्रीराम सुपर श्रीराम कंपनी की फर्टिलाइज़र एंड मैनेजमेंट की ये वेराइटी विकसित की गई वेराइटी है और काफ़ी ज़्यादा इसका पैदावार भी निकल करके और काफ़ी सारे हमारे किसान भाई इसका प्रयोग भी करते हैं। तो किसान भाई अगर मैं बात करूँ इसकी पकने की समय सीमा जो है, पकने का जो समय पीरियड है वो करीब 130 से लेकर 135 में ये पक करके तैयार हो जाती है। और मैं सिंचाई की बात करूँ किसान भाइयों तो इसमें आपको 3 से लेकर 5 सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ती है। और किसान भाइयों एक चीज़ और बताना चाहूँगा, इसमें ये पीला रतुआ, हरा रतुआ और जो किसान भाइयों हल्दी रोग की जो समस्या होती है वो समस्या इस हमारी जो श्रीराम सुपर है उसमें बिल्कुल नहीं होती है और आपको कम स्प्रे करने की आवश्यकता पड़ेगी किसान भाइयों। तो आप इसका भी चयन करके अच्छा पैदावार ले सकते हैं। किसान भाइयों अगर हम बात करें इसकी पैदावार की तो करीब इसकी 27 से लेके 28 कुंटल एकड़ इसकी जो पैदावार है वो निकल करके आ रही है। अब किसान भाइयों एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि हमारे किसान भाई इसका चयन क्यों करते हैं। किसान भाई ये 130 से लेकर 135 में पकड़ के तैयार होती है। उसकी जो पौधे की जो हाइट होती है 88 सेंटीमीटर हाइट होती है और काफ़ी अच्छी हाइट होती है। इसमें हमारी भूसे की भी आवश्यकता पड़ती है काफ़ी सारे हमारे किसान भाई को, तो उसके लिए भी इसका चयन करते हैं। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों श्रीराम सुपर 111। तो किसान भाई मैं आपको बताना चाहूँगा श्रीराम सुपर 111 भी बहुत ही अच्छी वेराइटी है। अगर मैं इसकी मध्यवर्गीय हाइट की बात करूँ तो इसका जो पौधा होता है उसकी 100 सेंटीमीटर की हाइट होती है और उसके जो 1000 दानों का जो भार होता है किसान भाई इसका करीब 50 ग्राम होता है और जो श्रीराम सुपर 303 है उसका करीब 46 ग्राम 1000 दानों का भार होता है।
अगर पकने की बात करूँ किसान भाई तो ये 120 लेके 125 दिन में पक करके तैयार हो जाती है और ये काफ़ी अच्छी वैरायटी है, कम समय में पक करके तैयार हो जाती है। अगर मैं पैदावार की बात करूँ किसान भाई तो ये 26 लेके 28 कुंटल एकड़ तक इसका पैदावार किसान भाइयों निकल कर आता है। और किसान भाइयों मैं बात करूँ सिंचाई की तो किसान भाइयों इसमें आपको 3 से लेकर 4 सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ती है। मात्र 4 सिंचाई में ये पक करके तैयार हो जाता है। और किसान भाई इसमें भी रोग प्रतिरोधक क्षमता है, जो कि हमारा जो हल्दी रोग होती है, पीला रतुआ, हरा रतुआ, ब्राउन रतुआ, जो समस्या हमारी गेहूं की फसल पे आती है, जिसके हमारे काफ़ी सारे में किसान बहुत सारे स्प्रे का प्रयोग करते हैं। तो किसान भाई आपको इसमें स्प्रे की भी कम करने की आवश्यकता पड़ेगी, यानी कि आपकी लागत भी कम आपको लगाना पड़ेगी और आप अच्छा पैदावार ले सकते हैं। तो किसान भाई ये जो दो वैरायटी है, अगर मैं अपना ओपिनियन बताऊं तो ये दोनों वैरायटी काफ़ी अच्छी वैरायटी है और आप इन दोनों में से किसी एक चयन का अपने एरिया के हिसाब से चयन कर सकते हैं। और किसान में बीज की मात्रा की बात करूँ तो दोनों जो बीजों की मात्रा है वो आपको एक एकड़ में आप 40 किलोग्राम एकड़ के हिसाब से गेहूं की बुआई कर सकते हैं। आप इसकी अगेती भी बुआई कर सकते हैं और पछेती अगर आप करना चाह रहे हैं किसान भाइयों तो आप पछेती भी इसकी बुआई कर सकते हैं। दोनों समय पीरियड में आप इसकी बुआई करके अच्छा पैदावार ले सकते हैं। तो आशा करते हैं किसान भाई मैं आपको एक सही और एक सटीक जानकारी दे पाया। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे हमारे अन्य आने वाले वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। किसान भाई अगर आपका कोई सवाल रहता है तो आप हमें डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपका जो सवाल होगा उसका मैं तुरंत ही जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो अगली वीडियो मिलते हैं किसान भाइयों नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद किसान भाइयों।